हे फ्रेंड्स, वेलकम. कैसे हैं आप सब? आशा है फ्रेंड्स आप सभी स्वस्थ होंगे। आज की रीडिंग में हम चेक कर रहे हैं कि आपके पार्टनर्स आप लोगों से क्या छुपा रहे हैं। रीडिंग टाइमलेस है, जब भी देखेंगे तभी रेजोनेट करेगी, बट स्टिल जनरल है, कलेक्टिव है। सभी साइन, सभी जेंडर, सभी रिलीजन, सभी कास्ट के लोग इस रीडिंग को ओपनली चेक कर सकते हैं। ओपन माइंड के साथ ही चेक कीजिए, ज़रूरी नहीं है सभी से पूरी रेजोनेट करे। अगर आपसे रेजोनेट करे तो लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर से करें। मैं इस डेक को करूँगी शफल एंड देन जो कार्ड्स आएंगे definitely I am going to tell कि आपके पर्सन आपसे क्या छुपा रहे हैं। ओम साई राम। तब तक आप प्रॉपर एनर्जी एक्सचेंज करने के लिए वीडियो को लाइक करें, अपने पर्सन को विजुलाइज करें एंड अगर आपसे रेजोनेट करती है तो कमेंट भी करें। देखते हैं क्या कार्ड्स आए हैं। फर्स्ट कार्ड आया है सेवन ऑफ सोर्ड्स। डेफिनेटली छुपाने की एनर्जी आ गई है। नेक्स्ट कार्ड आया है हमारा नाइन ऑफ वैंड्स। नेक्स्ट है हमारा फाइव ऑफ वैंड्स। नेक्स्ट है हमारा एट ऑफ कप्स एंड हमारा बॉटम का कार्ड है the chariot. I hope friends अब ये कार्ड्स आपको क्लियरली दिख रहे हैं। अगर मैं यहाँ पर इम्पॉर्टेंट जोडियक साइंस बताऊँ जो कि आपके पर्सन के लिए या फिर आपके लिए इम्पॉर्टेंट एंड प्रोमिनेंट हो सकते हैं, वो है Gemini, Libra and Aquarius, Aries, Leo and Sagittarius, Cancer, Pisces and Scorpio and Virgo energy. Important dates की मैं बात करूं तो seven sixteen twenty five, nine eighteen twenty seven, five fourteen twenty three, eight seventeen twenty six, seven sixteen twenty five. ये डेट्स आपके लिए या आपके पर्सन के लिए इम्पॉर्टेंट हो सकती हैं। पहला ही कार्ड यहाँ पर आया है सेवन ऑफ सोर्ड्स का, जो कि ये बताता है कि डेफिनेटली आपके पर्सन आपसे बहुत कुछ छुपाते हैं, हाइड एंड सीक खेलते हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट थिंग तो यहाँ पर ये है कि ये अपनी फीलिंग्स खुल के आपको बयां नहीं करते। आपको दिखाते ऐसे हैं कि जैसे आप उनके कनेक्शन में हो या नहीं हो, इससे उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन जैसे ही आप दोनों की बात कम हो जाती है या फिर किसी झगड़े के बाद बंद हो जाती है, तो आपके पर्सन आपको स्टॉक करते हैं।
आपके बारे में कॉमन फ्रेंड से पूछने की कोशिश करते हैं, आपका इंतज़ार करते हैं, आपका वेट करते हैं, आपके कॉल, टेक्स्ट और मैसेजेस का वेट करते हैं। तो आपके पर्सन आपके लिए फीलिंग्स रखते हैं, लेकिन उन फीलिंग्स को एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं। सबसे मेजर चीज़ तो वो यही आपसे छुपा रहे हैं कि वो आपसे प्यार करते हैं, ये ना तो वो खुद समझ पा रहे हैं सही से और ना ही इस चीज़ की एक्सेप्टेंस, कन्फेशन वो आपको दे पा रहे हैं। सेकंड चीज़ मैं यहाँ पर जो देख रही हूँ वो ये देख रही हूँ कि आपके पर्सन बहुत ज़्यादा इमेच्योर एनर्जी में हैं, वो मेच्योरली इस कनेक्शन को हैंडल नहीं कर पा रहे हैं। आप दोनों के बीच में इनकी इमेच्योरिटी की वजह से स्ट्रेस बढ़ता जा रहा है और इन्हें ऐसा लगता है कि ये बहुत मैच्योर हैं, ये बहुत सही हैं और गलतियां तो बस आप ही की हैं। नेक्स्ट थिंग इज़ दिस, जो कि मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि आपके पर्सन आपके कॉल, आपके टेक्स्ट, आपके मैसेजेस, आपके आने का वेट करते हैं, लेकिन ये आपको बताते नहीं हैं। ये आपको बताते नहीं हैं, ईगो में रहते हैं, एटीट्यूड में रहते हैं और झुककर इस कनेक्शन को आगे बढ़ाने में बिलीव नहीं रखते। यहाँ पे मैं स्ट्रांगली देख पा रही हूँ कि आपके पर्सन, अगर आप लोग सेपरेशन में भी हैं तो इस रिश्ते की एक नई शुरुआत चाहते हैं। पुरानी चीज़ों को भुलाकर इस रिश्ते में नया मोड़ लेकर आना चाहते हैं, नई शुरुआत करना चाहते हैं, लेकिन इन चीज़ों को खुल के आपको एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं। मैं यहाँ पे ये भी देख पा रही हूँ कि इनका ऑफिस में या फिर इनका फ्रेंड्स के साथ काफ़ी ज़्यादा बोलचाल होती है, काफ़ी ज़्यादा ये उनके साथ टाइम स्पेंड करते हैं। कुछ लोगों के साथ हो सकता है ये फ्लर्ट भी करते हों, इनकी लाइफ में एक से ज़्यादा ऑप्शन हो, ऐसी पॉसिबिलिटी भी है। लेकिन अगेन ये चीज़ें ये आपको खुल के नहीं बता रहे हैं, आपसे छुपा रहे हैं एंड तभी ये आपको क्लियर क्लियरेंस नहीं दे रहे हैं, सो दैट इनको खुद ही क्लियर नहीं है कि इनको किसको चूज़ करना है एंड किसको नहीं। सेकंड पर्सन की तरफ देखते हैं तो इनकी अटेंशन आपकी तरफ जाती है, आपको देखते हैं तो इनकी अटेंशन सेकंड पर्सन की तरफ जाती है। मैं यहाँ पे ये भी फील कर पा रही हूँ कि इनकी फैमिली टॉक्सिक है, कार्मिक है, इनकी फैमिली में काफ़ी लड़ाई झगड़े होते हैं एंड कहीं ना कहीं इन्हें पता है कि इनकी फैमिली आपको एक्सेप्ट नहीं करेगी। हो सकता है आपका रिलीजियन, कास्ट या फिर स्टेटस डिफरेंट हो, या फिर कोई सिंगल हो, कोई मैरिड हो, सेपरेटेड हो, या फिर आप दोनों ही मैरिड और सेपरेटेड हैं, या फिर आप लोगों का सेपरेशन होने वाला है।
तो आपके पर्सन ये भी छुपाते हैं कि इनकी फैमिली कितनी टॉक्सिक है और कितनी डोमिनेंट है और कैसे इनको अपने इशारों पर नचाती है। तो इनके प, जो आपके पर्सन हैं ये अपनी लाइफ के जो लड़ाई झगड़े हैं, अपने लाइफ की जो परेशानियाँ हैं, अपनी लाइफ की जो तकलीफ़ें हैं वो आपसे छुपाते हैं। ये इंट्रोवर्ट रहना पसंद करते हैं, ये नहीं चाहते कि किसी को भी उनकी तकलीफ़ों को बताया जाए। जबकि आप तो इनसे ट्रू लव करते हो, आप इनके ट्रू लवर हो, लेकिन स्टिल तब भी ये आप पर उतना भरोसा नहीं कर पा रहे हैं कि आपको खुलकर सब कुछ बताया जाए। मैं यहाँ पे ये भी फील कर पा रही हूँ कि इनके पास्ट में कुछ कनेक्शन अब्यूजिव रहे हैं, टॉक्सिक रहे हैं, जिनको ये अभी तक नहीं भुला पाए हैं, जिनसे ये मूव ऑन तो हो गए हैं फिजिकल फॉर्म में, लेकिन इमोशनली, मेंटली अभी भी ये उन कनेक्शन को याद करते हैं, मिस करते हैं, बट ये इन चीज़ों को आपको नहीं बताते हैं। आपको ये दिखाते हैं कि ये बहुत सॉलिड हैं, बहुत बोल्ड हैं, अपने एक्स को नहीं याद कर रहे हैं या नहीं याद कर रही हैं, लेकिन इनके मन में कहीं ना कहीं एक्स की छाप अभी तक है। मैं यहाँ पे ये देख पा रही हूँ कि ये डेफिनेटली काफ़ी रिस्पॉन्सिबल हैं, आपकी केयर करते हैं, आपकी फ़िक्र करते हैं, आपके लिए एक सॉलिड एक्शन लेना चाहते हैं, जो आप डिज़र्व करते हो वो इस कनेक्शन में आपको देना चाहते हैं, लेकिन ये फीलिंग्स भी आपको नहीं बता रहे हैं, इन फीलिंग्स को भी ये आपसे छुपा रहे हैं। I don't know ये रीडिंग कितनों से कितनी रेजोनेट कर रही है। अगर आपसे रेजोनेट कर रही है तो लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर करें। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ कि आपसे ये कितनी रेजोनेट की है। हम कुछ और कार्ड्स निकालते हैं। अगर आपके पर्सन से गलतियां हुई हैं तो वो काफ़ी गिल्ट में हैं, रिग्रेट में हैं, आपसे माफ़ी मांगकर इस कनेक्शन की एक नई शुरुआत करना चाहते हैं, लेकिन अगेन अपना गिल्ट, अपना पछतावा, अपना रिग्रेट वो आपसे छुपा रहे हैं और वो चाहते हैं कि आप इस कनेक्शन की शुरुआत कर दो और उनके बिना माफ़ी मांगे ही इस कनेक्शन में सब कुछ नया दोबारा से शुरू हो जाए। फाइटिंग, मैं ये भी देख पा रही हूँ कि जब आप दोनों की फ़ाइट होती है तो आपके पर्सन आप ही की गलतियाँ निकाल देते हैं और ख़ुद जो है साफ़ सुथरे तरीके से बचकर निकल जाते हैं। ऐसी वाइब्रेशंस भी यहाँ पर आ रही हैं। तो आपके पर्सन डेफिनेटली अपनी गलतियों को हमेशा छुपाते हैं। यहाँ पे कार्मिक रिलेशनशिप की बहुत वाइब्रेशंस आ रही हैं। अगर आप लोग सोलमेट्स हो भी तो भी कर्मा के काफ़ी ज़्यादा बैगेजेस हैं, कर्मा के बहुत सारे साइकिल्स हैं, जिसकी वजह से आप दोनों की लाइफ में बहुत प्रॉब्लम्स हैं। यहाँ पे फाइव ऑफ वैंड्स है और यहाँ पे टोटलिटी है। आपके पर्सन जो भी आप दोनों के बीच में या आप दोनों की फैमिली के बीच में झगड़े हुए हैं उनको सुलझाकर इस कनेक्शन की एक नई शुरुआत करना चाहते हैं, रिकन्सिलेशन करना चाहते हैं, रियूनियन करना चाहते हैं। गिल्ट में है, रिग्रेट में है, शर्मिंदा हैं, लेकिन स्टिल इन चीज़ों को एक्सेप्ट नहीं करना चाहते। इनका ईगो, इनका एटीट्यूड, इनका ओवर प्राइड इनको इन सब चीज़ों को एक्सेप्ट करने से रोक रहा है। तो ये अपनी ट्रू फीलिंग्स आपसे छुपा रहे हैं। कहते हैं चांटा मारने के लिए उतनी हिम्मत नहीं चाहिए जितना अपनी गलतियों को एक्सेप्ट करने के लिए। आपके पर्सन ने मन में, अपने ही मन में अपनी गलतियाँ एक्सेप्ट तो कर ली हैं, लेकिन आपके सामने एक्सेप्ट करने में घबरा रहे हैं। आपके पर्सन आप पे ट्रस्ट करते हैं, लेकिन ये बात वो आपको कहेंगे नहीं, अक्सर छुपाएंगे और ऐसे दिखाएंगे कि जैसे आप ही को उनकी ज़रूरत है और आप ही उनको याद करते हो, आप ही को उनकी फ़िक्र है। आपके बिना आपके पर्सन बिल्कुल एलोन है, बेसहारा है। आपके साथ उन क्या फ्यूचर है, आपके ऊपर आपके साथ उनकी को डिपेंडेंसी है, आपके बिना उन्हें बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। और डेफिनेटली कि उन्होंने एक मास्क लगा रखा है जिसमें वो इन सब चीज़ों को एक्सेप्ट नहीं करते हैं। And bottom of the deck है इंटेंसिटी। वो आपको फिज़िकली बहुत ज़्यादा मिस करते हैं। हो सकता है कि सबसे पहले उनका अट्रैक्शन ही आपकी तरफ आया हो एंड देन वो इस कनेक्शन में आए हों एंड उन्होंने आपको ये जताया हो कि वो आपके साथ बहुत इमोशनली कनेक्टेड हैं और आपको बहुत प्यार करते हैं। एंड ये चीज़ें उन्होंने आज तक आपको नहीं बताई कि पहले उनका सिर्फ और सिर्फ अट्रैक्शन आपकी तरफ था, क्योंकि वो डरते हैं कि कहीं ये कनेक्शन पूरी तरह से खो ना जाए। इसीलिए जो उनके मन में आपके लिए अट्रैक्शन है वो आपके साथ फिज़िकल होना चाहते हैं, इंटीमेट होना चाहते हैं, आपके साथ रोमांटिक साइकिल्स को बिगन करना चाहते हैं, लेकिन डरते हैं कि कहीं आप बुरा ना मान जाओ, तो इन चीज़ों को भी वो आपसे छुपाते हैं। तो ये थी फ्रेंड्स आप लोगों के लिए रीडिंग। आई होप आप लोगों से रेजोनेट की होगी, पसंद आई होगी। अगर रेजोनेट की है, पसंद आई है तो please do like, share and comment. Thank you so much for watching. Nine eighteen twenty seven भी कई लोगों के लिए इंपॉर्टेंट डेट्स हो सकती हैं। Three twelve twenty one thirty, four twenty two thirty one thirteen भी कई लोगों के लिए इंपॉर्टेंट डेट्स हो सकती हैं। अगर ये रीडिंग आपसे रेजोनेट की है तो लाइक, शेयर एंड कमेंट जरूर करें। पर्सनल रीडिंग्स की फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनकी डिटेल गिवन है, आप चेक करके मुझे व्हाट्सएप करके अगर चाहें तो बुक करवा सकते हैं, जिसमें सिर्फ और सिर्फ आप दोनों की बात होगी, इस रीडिंग की तरह पूरे ग्रुप की बात नहीं होगी। अभी के लिए इतना ही। Thank you so much for watching. Bye for now, have a good day and take care.